नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और आपके साथ मैं हूं Kajol Narayan. आप देख रहे हैं Saat Ki Baat की खास पेशकश, जिसमें हम बात करेंगे तालिबान राज की। वैसे तो आप सभी तक तालिबान से जुड़ी हर खबर पहुंच रही होगी, लेकिन इस बुलेटिन में हम बात करेंगे कि आखिर तालिबान की सत्ता का असर भारत पर क्या पड़ेगा और पिछले 24 घंटों में अफगानिस्तान में क्या क्या बदला है। अफगानिस्तान में एक बार फिर तालिबान का शासन आ गया है। राष्ट्रपति अशरफ गनी देश छोड़कर जा चुके हैं। सत्ता हस्तांतरण लगभग पूरा हो चुका है। इसके साथ ही उन लोगों के प्रयासों को गहरा धक्का लगा है जो पिछले 20 साल से देश में लोकतंत्र की स्थापना की कोशिश में लगे हुए थे। इनमें अमेरिका, नाटो देश के साथ ही भारत भी शामिल है। एक्सपर्ट्स कहते हैं कि भारत के लिए आने वाला समय काफी मुश्किल भरा हो सकता है। अफगानिस्तान में भारत के पास जो कूटनीतिक बढ़त थी वो खत्म हो सकती है। इस हलचल का असर दुनिया के जिन मुल्कों पर सबसे ज्यादा पड़ेगा उनमें भारत भी शामिल है। तो चलिए ग्राफिक्स के जरिए तमाम सवाल आपसे करते हैं कि भारत अफगानिस्तान के रिश्ते किस तरह से बदलने वाले हैं। भारत ने अफगानिस्तान के विकास पर जो खर्च किया उससे क्या होगा, चाबहार प्रोजेक्ट का क्या होगा, क्या जैश और लश्कर जैसे संगठन भारत में फिर सिर उठा सकते हैं। तो चलिए इसकी शुरुआत करेंगे। तालिबान के अफगानिस्तान की सत्ता पर काबिज होने से भारत पर क्या असर पड़ेगा? तो भारत ने अफगानिस्तान में पिछले 20 सालों में जो निवेश किया उसका क्या होगा? तो ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन के करीबी कहते हैं कि तत्कालिक तौर पर देखें तो भारत पर इस बदलाव का कोई खास असर नहीं पड़ने वाला। भारत अभी वेट एंड वॉच की स्थिति में है। पिछले 4-5 दिन में भारत ने ऐसा कोई बयान जारी नहीं किया जो कि किसी एक के पक्ष में या खिलाफ हो। यहां तक कि भारत ने अब तक इस मुद्दे पर ज्यादा कुछ बोला ही नहीं है। आने वाले समय में भारत तालिबान से किस तरह का संबंध रखना चाहेगा ये भी देखने वाला होगा, उससे ही काफी कुछ तय होगा।
तो भारत की अमेरिका से बहुत ज्यादा करीबी और पॉलिसी जजमेंट में हुई कुछ त्रुटियां इस कारण हैं। भारत ने अफगानिस्तान में पिछले 20 सालों में जो निवेश किया उसका क्या होगा, ऐसे भी तमाम सवाल हैं। क्या तालिबान के आने से अब खतरा हो सकता है? जैश और लश्कर जैसे संगठन भारत खासतौर पर कश्मीर में फिर एक्टिव हो सकते हैं। तो यहां पर भारत ने अफगानिस्तान में जो किया वो निवेश नहीं बल्कि मदद थी। हमने जो $3 बिलियन खर्च किए वो किसी रिटर्न के लिए नहीं थे, ये अफगानिस्तान के लोगों के लिए थे। उस मदद का क्या होगा ये कहना मुश्किल है। पिछले 20 सालों में भारत ने अफगानिस्तान में करीब 500 छोटी बड़ी परियोजनाओं में पैसा खर्च किया है। इनमें स्कूल, अस्पताल, स्वास्थ्य केंद्र, बच्चों के अस्पताल और पुल शामिल है। भारत ने अफगानिस्तान के संसद भवन, सलमा बांध और जराज तेलराम हाईवे जैसी परियोजनाओं में काफी खर्च किया है। इस तरह की बड़ी मदद को तालिबान पूरी तरह से बर्बाद कर देगा ऐसा नहीं लगता। इससे अलग छोटे स्केल पर जो मदद है उसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन उम्मीद कर सकते हैं कि ये सभी तालिबान के आने के बाद भी अफगानिस्तान के लोगों के काम आएंगे। वहीं कुछ एक्सपर्ट्स कहते हैं कि तालिबान में सत्ता में आने के बाद अफगानिस्तान में चीन और पाकिस्तान का दखल बढ़ा है। तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कब और कैसे तालिबान बना है, जो हम लगातार आपको समझा रहे हैं। और ये जरूरी भी है क्योंकि आने वाले समय में ये समझना बेहद जरूरी हो जाएगा। तो कब और कैसे बना तालिबान? अफगान गोरिल्ला लड़ाकों ने 1980 के दशक में अंत और 1990 की शुरुआत में संगठन का गठन किया था। ये वो दौर था जब अफगानिस्तान पर सोवियत संघ का कब्जा था। इन लड़ाकों को अमेरिकी खुफिया एजेंसी CIA और पाकिस्तान की ISI का समर्थन प्राप्त था। अफगान लड़ाकों के साथ पाश्तो आदिवासी स्टूडेंट्स भी इसमें शामिल थे। ये लोग पाकिस्तान के मदरसों में पढ़ते थे। पाश्तो में स्टूडेंट्स को तालिबान कहते हैं, ये यहीं से इन्हें तालिबान नाम मिला है। अफगानिस्तान में पश्तून बहुसंख्यक है। देश के दक्षिणी और पूर्वी इलाकों में इनकी अच्छी पकड़ है। वहीं पाकिस्तान के उत्तरी और पश्चिमी इलाकों में भी पश्तूनों की बहुलता है। सोवियत संघ के अफगानिस्तान से जाने के बाद इस आंदोलन को अफगानिस्तान के आम लोगों का समर्थन मिला है। आंदोलन की शुरुआत में इसके चलाने वाले लड़ाकों ने वादा किया कि उनके सत्ता में आने के बाद देश में शांति और सुरक्षा स्थापित होगी। इसके साथ ही शरिया कानून को सख्ती से लागू किया जाएगा। तो अपने लड़ाकों के साथ पश्तो आदिवासी स्टूडेंट्स भी इसमें शामिल थे। ये लोग पाकिस्तान के मदरसों में पढ़ते थे। पाश्तो में स्टूडेंट्स को तालिबान कहते हैं, यहीं से इन्हें तालिबान नाम मिला है। अफगान लड़ाकों के साथ अफगानिस्तान में पश्तून बहुसंख्यक है। देश के दक्षिण और पूर्वी इलाकों में इनकी अच्छी पकड़ है। वहीं पाकिस्तान के उत्तरी और पश्चिमी इलाकों में भी पश्तूनों की बहुलता है।
सोवियत संघ के अफगानिस्तान से जाने के बाद इस आंदोलन को अफगानिस्तान के आम लोगों का समर्थन मिला है। आंदोलन की शुरुआत में इसे चलाने वाले लड़ाकों ने वादा किया कि उनके सत्ता में आने के बाद देश में शांति और सुरक्षा स्थापित होगी। इसके साथ ही शरिया के कानून को सख्ती से लागू भी किया जाएगा। अपने विरोधी मुजाहिदीन ग्रुप से चले 4 साल के संघर्ष के बाद अफगानिस्तान पर तालिबान का कब्जा हुआ। इसके साथ ही देश में सख्त शरिया कानून लागू हुआ। 1994 में तालिबान ने कंधार पर कब्जा किया। सितंबर 1996 में काबुल पर कब्जे के साथ ही अफगानिस्तान में तालिबान का पूरी तरह से नियंत्रण हो गया। इसी साल तालिबान ने अफगानिस्तान को इस्लामिक राष्ट्र घोषित कर दिया। मुल्ला मोहम्मद उमर देश के आमिर अल मोमिनी यानी कमांडर बनाए गए। 2001 से पहले अफगानिस्तान के 90% इलाके तालिबान के कब्जे में थे। इस दौरान शरिया कानून को सख्ती से लागू किया गया। महिलाओं को बुर्का पहनने को कहा गया। म्यूजिक और टीवी पर बैन लगा दिया गया। जिन पुरुषों की दाढ़ी छोटी होती थी उन्हें जेल में डाल दिया जाता था। लोगों की सामाजिक जरूरतों और मानवाधिकारों तक की अनदेखी की गई थी। भारत अफगानिस्तान के रिश्ते किस तरह बदलने वाले हैं? भारत ने अफगानिस्तान के विकास पर जो खर्च किया है उसका क्या होगा? चाबहार प्रोजेक्ट का क्या होगा? और क्या जैश और लश्कर जैसे संगठन भारत में फिर सिर उठा सकते हैं? ऐसे तमाम सवाल हैं जो अब सामने आ रहे हैं। भारत सरकार तालिबान को मान्यता नहीं देती। भारत के अफगानिस्तान सरकार से अच्छे संबंध है। अफगानिस्तान में तालिबान ने कब्जा कर लिया है। इसका सीधा असर भारत और अफगानिस्तान के व्यापार पर पड़ेगा। इसका मुख्य कारण है कि भारत सरकार तालिबान को मान्यता नहीं देती, जबकि भारत के अफगानिस्तान सरकार के साथ अच्छे संबंध थे। भारत दक्षिण एशिया में अफगानिस्तान के प्रोडक्ट्स का सबसे बड़ा बाजार है। भारत ने अफगानिस्तान में करीब 3 अरब डॉलर का निवेश किया है। दोनों देशों के बीच 10,000 करोड़ से ज्यादा का कारोबार है। दरअसल भारत और अफगानिस्तान के बीच द्विपक्षीय कारोबार होता है। फाइनेंशियल ईयर 2020 से 21 में दोनों देशों के बीच 1.4 अरब डॉलर यानी कि 10,367 करोड़ रुपए का व्यापार हुआ।
तो इसी तरह से भारत और अफगानिस्तान में व्यापार लगातार बढ़ता रहा। अफगानिस्तान को करीब 6,129 करोड़ रुपए के प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट किए गए, जबकि भारत ने 37 करोड़ रुपए के प्रोडक्ट्स इंपोर्ट किए हैं। अफगानिस्तान से इंपोर्ट होने वाले प्रोडक्ट्स जो हैं वो भी लगातार हम आपको बता रहे हैं। भारत अफगानिस्तान से किशमिश, अखरोट, बादाम, अंजीर, पिस्तो, सूखे खुबानी जैसे मेवे इंपोर्ट करता है। इसके अलावा अनार, सेब, चेरी, खरबूजा, तरबूज, हींग, जीरा और केसर भी इंपोर्ट किया जाता है। तो भारत से एक्सपोर्ट होने वाले प्रोडक्ट्स कुछ इस तरह हैं कि भारत अफगानिस्तान को गेहूं, कॉफी, इलायची, काली मिर्च, तंबाकू, नारियल और नारियल के जूट से बना सामान भेजता है। इसके अलावा कपड़े, कन्फेक्शनरी का सामान, मछली से बने प्रोडक्ट्स, वेजिटेबल घी, वेजिटेबल ऑयल एक्सपोर्ट करता है। साथ ही वनस्पति केमिकल प्रोडक्ट्स और साबुन, ड्रग्स, दवाइयां, एंटीबायोटिक्स, ये तमाम चीजें हैं जो भारत अफगानिस्तान को भेजता है। अफगानिस्तान में सत्ता बदलते ही मीडिया को भी अपना क्लेवर बदलना पड़ा है। अमेरिकी media house CNN chief international reporter Clarissa Ward हिजाब में नजर आई। रिपोर्टिंग के दौरान क्लेरिसा ने कहा कि एक तरफ तालिबानी अमेरिका का खात्मा होने का नारा लगा रहे हैं और दूसरी तरफ उनका रवैया काफी दोस्ताना दिखाई दे रहा है। ये पूरी तरह से अजीब है। क्लेरिसा की हिजाब वाली तस्वीरें और सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं। इसमें क्लेरिसा की पहले की रिपोर्ट के दौरान की फोटोज को भी शेयर किया गया है। बताया जा रहा है कि पहले वो हिजाब नहीं पहनती थी और अब तालिबानी कब्जे के बाद उनका पहनावा बदल गया है। इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं। क्लेरिसा ने पहनावे को लेकर सफाई दी है। औरतों के लिए कितना बदल गया अफगानिस्तान, ऐसे तमाम सवाल उठाए जा रहे हैं। 24 घंटे में रिपोर्टिंग का रंग रूप ही बदल गया है। पहले भी हिजाब में नजर आ चुकी हैं क्लेरिसा। क्लेरिसा ने पहनावे को लेकर भी सफाई दी है। दरअसल क्लेरिसा ने वायरल हो रही तस्वीरों पर सफाई दी है। उन्होंने कहा है कि ये तस्वीरें गलत हैं। एक तस्वीर प्राइवेट कंपाउंड की है, दूसरी तस्वीरों में मैं तालिबानी कब्जे वाले काबुल की सड़कों पर हूं। पहले भी मैंने जब काबुल की सड़कों पर रिपोर्टिंग की तो हिजाब पहने रखा था। हालांकि ये पूरी तरह से कवर नहीं रहता है, बुर्का नहीं रहता है, थोड़ा बदलाव तो हुआ है लेकिन पूरी तरह से नहीं।
तो ये बदलाव अफगानिस्तान में लगातार नजर आ रहे हैं। यहाँ पर रिपोर्टिंग का भी मायना बदल गया है। काबुल पर तालिबान का कब्जा होते ही अफगानिस्तान के राष्ट्रपति अशरफ गनी 15 अगस्त को देश छोड़कर भाग निकले। वे अपने साथ कैश से भरी एक कार भी ले गए हैं, ऐसी जानकारी मिल रही है। अशरफ गनी पहले तजाकिस्तान गए। बताया जा रहा है कि वे अब अमेरिका रवाना होने वाले हैं। इस बीच गनी का लिखा हुआ 32 साल पुराना एक आर्टिकल सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। गनी ने यह आर्टिकल 15 फरवरी 1989 में लिखा था। उस वक्त पूर्व सोवियत संघ को अमेरिका और पाकिस्तान समर्थित मुजाहिदीनों से हारने के बाद अफगानिस्तान छोड़ना पड़ा था। गनी तब अमेरिका की जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी में मानव शास्त्र के असिस्टेंट प्रोफेसर थे। तो 32 साल पुराना एक आर्टिकल गनी का वायरल हो रहा है। गनी ने सोचा नहीं होगा कि इस तरह भागना पड़ेगा। गनी के आर्टिकल की हेडिंग थी, सोवियत संघ ने अफगानिस्तान छोड़ दिया है, काबुल में अब कठपुतली शासन का पतन हो गया है। अमेरिका की तारीफ में गनी ने कसीदे भी पढ़ी थी। उस समय उन्होंने शायद सोचा भी नहीं होगा कि कभी उन्हें यह स्थिति झेलनी पड़ेगी। अमेरिका के पाकिस्तान की मदद करने पर ऐतराज उन्होंने जताया था। गनी ने सोचा नहीं होगा कि इस तरह भागना पड़ेगा। गनी के आर्टिकल को अब लोग सोशल मीडिया पर शेयर कर लिख रहे हैं कि इतिहास खुद को दोहराता है, क्योंकि अमेरिका की तारीफ में उन्होंने कसीदे गढ़े थे। उस वक्त जॉर्ज बुश अमेरिकी राष्ट्रपति थे। गनी ने आर्टिकल में लिखा था कि बुश प्रशासन ही अफगानिस्तान में लोकतंत्र की स्थापना कर सकता है या आर्थिक मजबूती के साथ स्वतंत्र रूप से चुनी गई सरकार का सत्ता में आना जरूरी है। के लोगों के बीच जनमत संग्रह कराने की भी मांग की थी। दरअसल गनी ने अपने आर्टिकल में लिखा था कि ईरान और पाकिस्तान मिलकर अफगानिस्तान को युद्ध में झोंकने की कोशिश कर रहे हैं। इसे अमेरिका की मदद से ही खत्म किया जा सकता है। अफगानिस्तान के लोग ये नहीं चाहते कि अमेरिका उनकी राजनीति में दखल अंदाजी करे, लेकिन वे ये चाहते हैं कि अमेरिका यहाँ के लोगों को अपना नेता चुनने में मदद करे। गनी ने यह भी कहा था कि अमेरिका को पाकिस्तान की मदद नहीं करनी चाहिए। अमेरिका हर साल हथियारों की खेप और $2 बिलियन की सहायता पाकिस्तान को देता रहा है। ये तमाम बातें अशरफ गनी की सामने आई थी, लेकिन अब लोग सोशल मीडिया पर उनका 32 साल पुराना वो पोस्ट वायरल कर रहे हैं और कह रहे हैं कि इतिहास खुद को दोहराता जरूर है। और यहाँ पर गनी जो है पूरी तरह से गलत साबित होते हुए नजर आ रहे हैं।
अफगानिस्तान अब इस्लामिक अमीरात बन चुका है। मौलवी हिबतुल्लाह अबुखजादा इसके अमीर अल मोमिन घोषित हुए हैं। तालिबान ने राष्ट्रपति भवन और संसद समेत सभी सरकारी इमारतों पर कब्जा कर लिया। पूरे देश में अफरा तफरी के बीच उन लोगों के नाम सामने आए हैं जिनके हाथ में तालिबान सरकार की कमान होगी। हिबतुल्लाह अखुनजादा के अलावा मुल्ला अब्दुल गनी बरादर, मुल्ला महमूद याकूब, सिराजुद्दीन हक्कानी और मुल्ला अब्दुल हकीम को अहम जिम्मेदारियां सौंपी जाएंगी। इनमें से कुछ 1996 से 2001 तक चली तालिबान सरकार में शामिल थे, तो कुछ नेताओं ने अमेरिका के खिलाफ 20 साल तक चली जंग में अहम भूमिका निभाई थी। तो आइए जानते हैं तालिबान को चलाता कौन है। मौलवी हिबतुल्लाह अखुनजादा, फतवों का मास्टर। अरब में हिबतुल्लाह का मतलब होता है ईश्वर का तोहफा। अपने नाम के उलट हिबतुल्लाह अखुनजादा ऐसा क्रूर कमांडर है जिसने कातिलों और अवैध संबंध रखने वालों की हत्या करवा दी और चोरी करने वालों के हाथ काटने की सजा दी। हिबतुल्लाह 1961 के आसपास अफगानिस्तान के कंधार प्रांत के पंजवई जिले में पैदा हुआ। वो नूरजई कबीले से ताल्लुक रखता है। उसके पिता मुल्ला मोहम्मद अखुंद एक धार्मिक स्कॉलर थे। वो गांव की मस्जिद के इमाम थे। 1996 में जब तालिबान ने काबुल पर कब्जा जमाया, उस वक्त अखुंदजादा को फराह प्रांत के धार्मिक विभाग की जिम्मेदारी मिली। बाद में वो कंधार चला गया और एक मदरसे का मौलवी बन गया। ये मदरसा तालिबान फाउंडर मुल्ला उमर चलाता था, जिसमें 1 लाख से ज्यादा स्टूडेंट्स पढ़ते थे। हिबतुल्लाह इस्लामिक अमीरात अफगानिस्तान में शरिया अदालत का चीफ जस्टिस भी रहा। मुल्ला मंसूर की मौत के बाद 25 मई 2016 को हिबतुल्लाह अखुनजादा को तालिबान की कमान सौंपी गई। तब से वही इस समूह की टॉप अथॉरिटी है। मुल्ला अब्दुल गनी बरादर, शांति वार्ता का हिमायती। मुल्ला अब्दुल गनी बरादर उन 4 लोगों में से एक है जिन्होंने तालिबान का गठन किया था। वो तालिबान के फाउंडर मुल्ला उमर का डिप्टी था। 2001 में अमेरिकी हमले के वक्त वो देश का रक्षा मंत्री था। 2010 में अमेरिका और पाकिस्तान ने एक ऑपरेशन में बरादर को गिरफ्तार कर लिया। उस वक्त शांति वार्ता के लिए अफगानिस्तान सरकार बरादर की रिहाई की मांग करती थी। सितंबर 2013 में उसे रिहा कर दिया गया। 2018 में जब तालिबान ने कतर के दोहा में अपनी राजनीतिक दफ्तर खोला, वहां अमेरिका से शांति वार्ता के लिए जाने वाले लोगों में मुल्ला अब्दुल गनी बरादर प्रमुख था। उसने हमेशा अमेरिका के साथ बातचीत का समर्थन किया है। इंटरपोल के मुताबिक मुल्ला बरादर का जन्म उरुजगान प्रांत के दिरावुड जिले के वीटमा गांव में 1967 में हुआ था और माना यह जाता है कि उसका संबंध दुर्रानी कबीले से है। पूर्व राष्ट्रपति हामिद करजई भी दुर्रानी ही है।
मुल्ला मोहम्मद याकूब तालिबान के फाउंडर का बेटा। तालिबान के संस्थापक मुल्ला उमर की पाकिस्तान में टीबी की वजह से मौत हो गई। इसके बाद माना जाने लगा कि तालिबान मुल्ला उमर के परिवार का दखल खत्म हो जाएगा। 2016 में मुल्ला उमर का बेटा मुल्ला मोहम्मद याकूब सामने आया। उसने अबू अखुनजादा को तालिबान चीफ बनाए जाने का समर्थन किया और फिर गायब हो गया। इस साल 29 फरवरी को अमेरिका और तालिबान के समझौते के 3 महीने बाद मोहम्मद याकूब का नाम चर्चा में आया। तालिबान की रहबरी शूरा ने मोहम्मद याकूब को मिलिट्री विंग का कमांडर नियुक्त किया था। मोहम्मद याकूब अब कमांडर मुल्ला याकूब बन चुका है। कुछ एक्सपर्ट्स मानते हैं कि तालिबान की मौजूदा लीडरशिप में मुल्ला याकूब सबसे नरमपंथी रवैये वाले नेता हैं। अलकायदा की तरफ वो अमेरिका और दूसरे पश्चिमी देशों का दुश्मन नहीं है। सिराजुद्दीन हक्कानी आत्मघाती हमलों का मास्टरमाइंड। सिराजुद्दीन हक्कानी मुजाहिदीन कमांडर जलालुद्दीन हक्कानी का बेटा है। वो अपने पिता के बनाए हक्कानी नेटवर्क को चलाता है। ये नेटवर्क पाकिस्तान सीमा पर तालिबान के फाइनेंशियल और मिलिट्री प्रॉपर्टी की देखरेख करता है। कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है कि हक्कानी ने ही अफगानिस्तान में आत्मघाती हमलों की शुरुआत की थी। हक्कानी नेटवर्क को अफगानिस्तान में कई हाई प्रोफाइल हमलों के लिए जिम्मेदार माना जाता है। उसने तत्कालीन अफगान राष्ट्रपति हामिद करजई की हत्या की कोशिश की थी। इसके अलावा हक्कानी नेटवर्क ने भारतीय दूतावास पर आत्मघाती हमला भी किया था। मुल्ला अब्दुल हकीम शरीयत का जानकार और चीफ जस्टिस। अब्दुल हकीम हक्कानी तालिबान की शांति वार्ता टीम का एक सदस्य है। तालिबान के शासन के दौरान मुख्य न्यायाधीश रहा, धार्मिक स्कॉलर की पावरफुल परिषद का प्रमुख। ऐसा माना जाता है कि तालिबान सरगना मुल्ला अब्दुल हकीम हक्कानी पर सबसे ज्यादा भरोसा करता है, जो कि पूरी तरह से शरिया कानून को बढ़ावा देता है। शरिया कानून को कैसे चलाना है, उसमें क्या बदलाव करने हैं, इसकी सारी जिम्मेदारी मुल्ला अब्दुल हकीम पर रहती है। जिस तरह से इस वक्त अफगानिस्तान का हाल है, उसे देखकर यही लगता है कि दुनिया आगे बढ़ रही है, लेकिन अफगान एक बार फिर से 25 साल पीछे चला गया है। फिलहाल के इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।